यदि आप भी एक काम कर रहे हैं कि सिर्फ रिव्यू देखकर ही प्रोडक्ट बाय करते हैं तो मैं यही कहूँगा कि आप अभी ही रुक जाइए, क्योंकि जो reviews होते हैं कहीं पे भी आप देखिए, किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पे या किसी भी यहाँ पे अमेज़ॉन की website पे, फ्लिपकार्ट की website पे या अदर कमर्शियल website पे जहाँ से आप सामान बाय करते हैं या यहाँ पे आप कोई भी सर्विस ले रहे हैं, तो उनके नीचे आपको यहाँ पे पॉजिटिव रिव्यू देखने को मिलते हैं। उसे देखकर आप प्रोडक्ट बाय कर लेते हैं, सर्विस ले लेते हैं, यहाँ तक कि आप खाना भी ऑर्डर कर लेते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि कुछ ऐसी कंपनियां होती हैं जो थर्ड पार्टी कंपनी जिसे कहा जाता है, जो इन्वॉल्व होती हैं इन सब चीज़ों में। इन्वॉल्व कैसे होती हैं? उन कंपनियों को पेड प्रमोशन मिलता है पैसा, उसके चलते वो देते हैं यहाँ पे पॉजिटिव रिव्यू, और पॉजिटिव रिव्यू देने के बाद प्रोडक्ट जो होता है वो इंक्रीज होता है। अब कौन पॉजिटिव रिव्यू देता है? क्या अमेज़ॉन देता है, क्या फ्लिपकार्ट देता है, क्या यहाँ पे आपका जोमेटो देता है? नहीं, बल्कि इनके अंदर जो सेलर होते हैं वो अपने पर्सनल खर्चे से पॉजिटिव रिव्यू डलवाते हैं। मीन्स मैं यदि आपको मैं बात करूं तो ये जो पॉजिटिव रिव्यू का जो मार्केट है बहुत ही यहाँ पे तगड़े तरीके से चल रहा है, जिसके चलते बहुत सारे लोग इन चीज़ों में फंस जाते हैं। शायद आप भी पॉजिटिव रिव्यू ही देख के पैसे डालते होंगे कहीं भी या कुछ चीज़ को बाय करते होंगे, तो आज के बाद भूल कर भी इस चीज़ को ना करें। अब देखिए हम कैसे पहचान सकते हैं कि ये सिर्फ निगेटिव रिव्यू है या पॉजिटिव रिव्यू है। एक्चुअली क्या होता है कि इतने सारे कमेंट होते हैं जो नीचे दबे हुए होते हैं, जिनमें यहाँ पे निगेटिव रिव्यू लिखा हुआ होता है। तो आप एक बार यहाँ पे ध्यान से पढ़िए कि सामने वाले ने जो लिखा है उसकी क्वालिटी क्या है। आपको रीड करते ही समझ में आ जाएगा कि सामने वाले ने पेड किया है या सामने वाले ने यहाँ पे रियल में कमेंट किया है। ऐसे चीज़ों को आप ध्यान दीजिए, तभी प्रोडक्ट बाय करिए। ये हरदम सबके साथ होता है, आपके साथ नहीं होता है। तो अगली बार जब भी बाय करने जाइएगा तो मेरी इन बातों का जरूर ध्यान रखिएगा। धन्यवाद दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को Subscribe कर लीजिए ऐसी ही अपडेट्स के लिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलता हूं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए ऐसी ही मोटिवेशनल वीडियो हमारे चैनल पे हैं, उन्हें भी देखिए।